नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर दोस्तों आज का हमारा विडियो का टॉपिक है कि जब आप प्रेगनेंशी कंसीव करते हैं तो प्रेगनेंशी के सेकेंड टाइमेश्टर में आपके नाभी के सीधे एक लाइन नजर आती है जो किस कारण से नजर देती है जो कि बिल्कुल भी डार्क होती है तो आपका होने वाला बच्चा लड़का होता है और यह आपकी में थोड़ी से भी तेड़ी होती है या तो हलकी होती है तो आपका होने वाला बच्चा लड़की होती है दोस्तों यह किस बात तक सहीं है इसके बारे में आज जाने दोस्तों आपके लिए वीडियो Turns वीडियो को पूरा देख्येगा और वीडियो पसंद आये तो लाइक करके साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीज SCOTT झाणकी आप now- autor करने के पाद आपके सरीड में काफruce सारे बतलाव आते हैं और जैसे dest ट्राइमिस्टरी स्टार्ट होता है काफी सारी गर्व होती महिलाओं के नाभी के सीधे चेश्ट तक एक लाइन दिखाई देती है अगर आपकी प्रेगनेंसी में यह लाइन भी दिखाई दे रही है तो इससे कोई भी डर्न की बात नहीं है इससे आपके बच्चे पर और सेके जेंडर को प्रेडिकेट किया जा सकता है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि वह जो लाइन होती है जिसे लाहिन या ग्राइना कहते हैं यह सिर्फ हार्मोन के चेंजन्जेस के कारण होता है अगर आपका कलर होता है तो यह लाहिन हल्की या तो बिल्कुल भी दिख दिखाई देता है। यह सिर्फ आपके द्रण के क्लर के करन होता है जो डारक या साल लाइट दिखाई देता है। और कुछ लोगों में यह मान्य हुआ है Thank you, thank you and thank you nor कुछ लोगों के में मान्य नहीं हुआ है। इसका कोई स्याइटिफिक रिजन नहीं है नहीं इसमें कोई भी सचाई है आपके नाभी पर यह जो लाइन बनता है सिर्फ हार्मोन के चेंजिस के कारण होता है और कुछ लोगों के में दिखाई देता है कुछ लोगों के में झाल झाल